हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE, मध्यप्रदेश के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम आपके साथ फिर लेकर आए हैं चार टॉपिक, जिनमें हम बात करेंगे मध्यप्रदेश के 1857 क्रांति के नेतृत्वकर्ता, मध्यप्रदेश के प्रमुख राजवंश कौन से थे और उनके क्षेत्र कौन से थे। इसके अलावा मध्यप्रदेश के प्रमुख स्मारक और उनके पार्क के बारे में बात करेंगे और इसके अलावा सत्याग्रह आंदोलन के बारे में भी हम बात करेंगे जो, जो मध्यप्रदेश में हुए हैं। दोस्तों ये हमारा स्टैटिक जीके का दूसरा पार्ट, इसके पहले एक और पार्ट आ चुका है, जाइए देखिए, बहुत ही शॉर्ट वीडियो में आपको समझाया गया है और यहाँ से आपके मध्यप्रदेश पुलिस एसआई के एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। तो दोस्तों बिना समय गवाए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। दोस्तों बात करेंगे हम सबसे पहले मध्यप्रदेश में 1857 क्रांति के नेतृत्वकर्ता कहाँ से और कौन-कौन से व्यक्ति थे उनके बारे में। जैसा कि आप सबसे पहले देख पा रहे हो कुंवर चैन हैं। दोस्तों ये सीहोर, मध्यप्रदेश का जो सीहोर जिला है वहां पर थे, जो 1857 की क्रांति में नेतृत्व कर रहे थे। रानी लक्ष्मीबाई झांसी कालपी से यहाँ की नेतृत्व कर रही थी, लेकिन दोस्तों आपको जैसे कि पता होगा कि रानी लक्ष्मीबाई ग्वालियर में शहीद होती हैं, तो इसलिए उनको यहाँ पर ऐड किया गया है। तात्या टोपे कानपुर, झांसी और ग्वालियर में ऐड कर लड़ाई कर रहे थे। इसके अलावा भीमा नायक मंडलेश्वर से नेतृत्व कर रहे थे 1857 में। शंकर शाह यह गढ़मंडला, गढ़मंडला जिसे वर्तमान में मंडला के नाम से जाना जाता है, यहाँ पर यह नेतृत्व कर रहे थे 1857 क्रांति का। नारायण सिंह रायपुर से और अवंतीबाई रामगढ़ से इसका नेतृत्व कर रही थी। नेक्स्ट बात करते हैं राजा ठाकुर प्रसाद की। तो दोस्तों ये राघवगढ़ से क्रांति के लिए युद्ध लड़ रहे थे। इसके अलावा झलकारी बाई की बात करें तो झांसी रानी लक्ष्मीबाई की अंगरक्षिका थी और गिरधारी बाई रानी अवंती बाई की जो रामगढ़ की रानी थी उनकी अंगरक्षिका थी। इसके बाद बात करें श्री बहादुर और देवी सिंह, ये दोनों मंडला में थे। शेख रमजान सागर से युद्ध का नेतृत्व कर रहे थे। वहीं की बात करेगा टाट्या भील की तो 1857 की क्रांति में ये खरगोन से शहीद हुए थे। दोस्तों अगर बात करें मध्यप्रदेश के प्रमुख राजवंश और उनके क्षेत्रों की, तो जो जो भी राजवंश हुए हैं उनके क्षेत्रों के बारे में हम चर्चा करेंगे। सबसे बात करें पहले चंदेल वंश की, तो ये बुंदेलखंड जो वर्तमान में छतरपुर खजुराहो में पड़ता है वहां पर चंदेल वंश का राज हुआ करता था। तोमर वंश की बात करें तो ये ग्वालियर में राज किया करते थे। परमार वंश मालवा और धार के एरिया में या क्षेत्र में राज किया करता था। बुंदेला वंश, जो बुंदेला वंश है वह दोस्तों मध्यप्रदेश के ओरछा में राज किया करता था। होलकर की बात करें तो इनका जो क्षेत्र था वह मालवा इंदौर था। सिंधिया का ग्वालियर रहा है जैसा कि आप जानते ही हैं। और कारोस वंश था, यह बघेलखंड का एरिया कहलाता था।
दोस्तों अगर हम बात करेंगे चंद्र वंश की तो बघेलखंड से लेकर बुंदेलखंड तक इनका क्षेत्र फैला हुआ था। वहीं बात करें यादव वंश की तो चंबल, बेतवा, केन नदियों के मध्य के भूभाग में यादव वंश बसाया गया था। शुंग वंश विदिशा, जो मध्यप्रदेश की सांची जहां पर स्थित है वहां से कुछ ही दूर पर विदिशा जिला है, तो उस पर शुंग वंश का अधिकार था। बात करें नागवंश की तो विदिशा और ग्वालियर में नागवंश का अधिकार था। बौद्धि वंश की बात करें तो इनका जबलपुर क्षेत्र हुआ करता था। मगवंश मध्यप्रदेश के बघेलखंड एरिया में पड़ता है, वहां पर इस वंश का क्षेत्र हुआ करता था। नेक्स्ट बात करें आमिर वंश की तो विदिशा और झांसी में आमिर वंश हुआ करता था। वाकाटक वंश विंध्य शक्ति और मालवा विदिशा में फैला हुआ था। बात करें अगर औलीकट वंश की तो दशपुर या मंदसौर जिसे कहा जाता है वहां पर औलीकट वंश हुआ करता था। मोखरी वंश की बात करें तो मालवा और मंदसौर के बीच यह वंश ने अपना क्षेत्र फैला हुआ हुआ था। वहीं बात करें अगर परिव्राजक वंश की तो बुंदेलखंड के क्षेत्र में इनका राज हुआ करता था। और सबसे आखिर में आता है शैल वंश। शैल वंश महाकौशल में अपना राज किया करता था। दोस्तों बात करते हैं पांड्या वंश की तो जो मैकाल प्रदेश है यानी अमरकंटक का जो एरिया है वहां पर पांड्या वंश हुआ करता था। गुर्जर प्रतिहार वंश की बात की जाए तो उज्जैन में इन्होंने अपने वंश की स्थापना की थी। और आखिर में आता है गोहिल वंश। गोहिल वंश मंदसौर में पड़ता था। तो दोस्तों ये कुछ इंपोर्टेंट हुए जो भी वंश थे और जहां पर भी उनकी राजधानी थी या बसाया गया था उनके द्वारा या जो भी उनका क्षेत्र था उनके बारे में हमने चर्चा की है। आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मध्यप्रदेश के प्रमुख स्मारक और पार्क के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे शौर्य स्मारक की, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया था। यह भोपाल में स्थित है। भीमा नायक जो स्मारक है वह दुहावा बड़वानी में स्थित है। इसके अलावा टाट्या भील की जो स्मारक है वह खंडवा खंडवा के बड़ौदा अहीर जगह पर स्थित है। और बात करें अगर तो रामप्रसाद बिस्मिल शहीद पार्क और मंदिर यह मुरैना में बनाया गया है। दोस्तों यह पहला मंदिर है जो किसी शहीद के नाम पर मंदिर बनाया गया है। बात करेगा तात्या टोपे की तो तात्या टोपे स्मारक शिवपुरी में लगाई गई। जैसा कि आपको पता है कि शिवपुरी में फांसी दी गई थी तात्या टोपे को, तो यहीं पर इनका स्मारक लगाया गया है। इसके अलावा देवी अहिल्याबाई स्मारक को इंदौर में लगाया गया है। आप जानते हैं देवी अहिल्याबाई होलकर भी जो एयरपोर्ट है वह इंदौर में है और यहीं पर यह प्रतिमा लगाई गई है। बात करें अगर मध्यप्रदेश के सत्याग्रह आंदोलन के बारे में तो मध्यप्रदेश में सबसे पहला जो विद्रोह हुआ था वह बुदला बुंदेला विद्रोह हुआ था 1842 में बघेलखंड में। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह मध्यप्रदेश के नीमच से प्रारंभ हुआ था। बात करेगा झंडा सत्याग्रह की तो मध्यप्रदेश में झंडा सत्याग्रह जबलपुर से शुरू हुआ था। नमक सत्याग्रह जबलपुर और सिवनी से शुरू हुआ था 1930 में। इसके अलावा जंगल सत्याग्रह भी इसी के तर्ज पर, नमक सत्याग्रह की तर्ज पर जंगल सत्याग्रह भी बैतूल और सिवनी से ही शुरू हुआ था। अगर बात करें चरण पादुका नरसंहार की, जो 1931 में हुआ था, यह चरण पादुका नरसंहार के नाम से जाना जाता है या मध्यप्रदेश का जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जाना जाता है, जो छतरपुर जिले में है।
दोस्तों नेक्स्ट कुछ और है, उनके बारे में भी हम चर्चा कर लेते हैं। तो मध्यप्रदेश के इंदौर सराफा कांड 1942 में हुआ था। यह इंदौर के सराफा बाजार में हुआ था। कर वृद्धि विरोधी आंदोलन 1935 में झाबुआ से शुरू हुआ था। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में मध्यप्रदेश के ग्वालियर रियासत के विदिशा से शुरू हुआ था। और आखिर में आता है शराबबंदी विदेश वस्तुओं का बहिष्कार आंदोलन 1934। यह मध्यप्रदेश के झाबुआ प्रजामंडल के द्वारा शुरू किया गया था झाबुआ से। तो दोस्तों ये कुछ आंदोलन थे जिनके बारे में हमने चर्चा की। ये आंदोलन मध्यप्रदेश में किस जगह से शुरू हुए हैं, आपसे एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनता है। तो ये बहुत अच्छे से वीडियो देख के जाए, आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की है कुछ आंदोलन और नेतृत्वकर्ताओं के बारे में, उनकी जगहों के बारे में, पुराने वंशों के बारे में। दोस्तों इसके अलावा हमारा एक और पार्ट आ चुका है, उसको भी आप जाकर देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट है, बहुत ही शॉर्ट वीडियो में आपके क्वेश्चन समझाए गए हैं। इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं मध्यप्रदेश जीके से, वो भी हम लेकर आए थे। तो वो ओवरऑल वीडियो एक बहुत शॉर्ट वीडियो जिसमें हमने आप पूरे वीडियो की चर्चा की है। तो दोस्तों आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, हमारे वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।